हेलो फ्रेंड सुनीता सर्मा किचन में आपका स्वागत है तो फ्रेंड आज हम आपके लिले आए हैं बालो के लिए होम मेट रेमेडी वो भी चाय में आप ये चीज मिला के लगा लोगी तो आपको तंग आके बालो को कटवाने पड़ेंगे इतनी ज्यादा असरदार लिए हैं आप कोई भी बरतन ले सकते हैं उसमें आपको डाल देना इसमें चाय पती तो चाय पती तो अकसर रोज पीते हैं तो सभी के घर में मिली जाती है यह ज्यादा असरदार नुस्का है तो आप इस तरही के से जरूर अपलाई करें और बोती आपके सिल्कीर साइनिं चमकदार और एक तम बाल इतने लंबे घने हो जाएंगे खुद देखके चौंक जाएंगे तो हमने तीन चमक चाय पत्ती की ले लिए एक ले लिए हमने एलोवेरा ले लिया तो अकसर सभी के घरों में लगा रहता है पेड़ है जो इसका और नहीं है तो आप इसकी जग़ हो जाएंगे खुद देखके चौंक जाएंगे चाय पत्ती को भी आपको मालूम है चाय पत्ती को लगाने से जिनके भी बाल अगर आपके बालों में साइनिंग नहीं है और अगर बाल आपकी ज्यादा सपेद हो रहे तो आप इस तरीके से लगाओगे तो बिल्कुल काले ह बाल वापिस आजाएंगे तो उसके लिए एक पैन ले लिए इसमें डाल देंगे जो चाय पत्ती को लिए उसको डाल दिये हैं और अब इसमें डाल देंगे एक गलास पानी का डाल देंगे और आप इसमें और चीजे भी एड़ कर सकते हैं बट पर आम आज आज आपको बत आप चाओ तो इसको मिक्सी में पीस भी सकते हैं बट इस तरीके से कट करोगे तो अभी पूरा अच्छी से जैल इसका निकल जाएगा अलोईरा में बहुती ज़्यादा करता है हमारे बालों के लिए अगर आपके बाल टोट भी रहें तो उसमें भी रोकने का बहुती जल्द पर नई है तो सब्सक्राइब करें और अभी तक आपने मारा फेस्टू पेस्ट फोलो नहीं किया तो वहां पर भी जाके फोलो करें लाइक करें शेयर करें तो इस तरीके से अमने अलोविरा को जैल निकाले उसको इस तरीके से मैस कर लेना है कि छोटे-छोटे पीसिस में अगर आपको इस तरीके से इसको मैस करने में टाइम लग रहा हूँ तो आप इसको मिक्सी में भी पीज सकते हैं तो देखे बिल्कुल अच्छी से छोटे-छोटे टुकडों में कट हो गए है यह बहुत ही ज्यादा अपने बालों के लिए बहुत ही ज्यादा करता है अलोवेरा जैल है जो तो आकसर इसको जरूर लगाना चाहिए अगर किसी के पास ने भी हो तो आप इसको यह जो रैड और यह अमने चाय पती को भी उबालने के लिए रग दे थे तो आप इसको पंद्रमनेट के लिए हाई टू लोपलेम पर पकाना है कि इसका जो भी कसर चाय पती का वो निकल जाए और जो अलोवेरा को अमने पीस कट करके डाले है इसको इसी में मिक्स करके रची से पका ले आपको लगान है तो आपको ज्यादा लग से कोई मैनत नी करनी पड़ेगी इसी को मिक्स करके आप इसमें दोके आपके बालों को बहुती अच्छी से अग्रोथ पा सकते हैं और मन चाय बालों की लंबाई आप इस तरीके से देख सकते हैं खुद देखके चोंग जाएंग आहारे बालों को बहुति जल्दी काला करती एंआर बहुती ज्यादा है बहुत जबूत बनाती है जड़ो को ये इस तरीके से छान लिया है देख डe in क्ट्रasy goodn जो बिसका चीकनाट माइब नहीं है अब भिसमे एक चीज आड़ करेंगी जो अकसर सभी के पास अब जो आपको आपको वेसे आड़ करना है और जो भी कोई सेम्पू जो यूज रगा सकते हैं बगने है और जो ङूशन पर पांस मिनट के लिए और आपको रखना पड़ेगा इसको बालों में लगाने के बाद में आप इसको दो लेना है बहुत ही कम महनत में अपने बालों को आप खुब सूरत और चमकदार बना सकते हैं कि सभी की इच्छा रहती है कि सभी के अच्छे बाल हों तो आप इस तरीके से अपने बालों को मजबूत और घने लंबे बना सकते हैं बहुती आसान रेमेडी है ये और प्लीज फ्रेंट्स आपसे रिक्वेस्ट एक वीडियो पसंद आए तो लाइव और कमेंट करके जरूर बते हैं अगर कोई डाउट आ आपको वीडियो में तो आप अमारे को कमेंट में पूंच सकते हैं तो इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है और आप इसको एर टैट और साइनिंग बना सकते हैं सिल्की एकदम बहुत ही अच्छे बाल हो जाएंग मैं यकीन से बोल रही हूं तो आज के लेट नहीं थैंक्यू झाल